नमस्कार दोस्तों, मैं अभिषेक कुमार शुक्ला। आज हम आपको बताएँगे तीन के भी अल्टरनेटर फ़ील्ड के बारे में। इसके फ़ील्ड हमने टाइट कर दिए हैं, पोल को टाइट कर दिए हैं, उसके कनेक्शन करेंगे। देखिए, इसके कनेक्शन एक से तीन पे होते हैं। इसके कनेक्शन हम कहीं से भी शुरू कर सकते हैं, किसी एक फ़ील्ड से हम शुरू करेंगे। एक से तीन पे हम कनेक्शन करेंगे, जहाँ से कनेक्शन हम उठाएँगे वहाँ से लेके गिन गिनेंगे एक से तीन पे। प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा और आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कीजिएगा ताकि हमारी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। हम हैं अभिषेक कुमार शुक्ला। इसको अच्छे से हम ज्वाइन करेंगे पतले वायर को, फिर इस पर हम सिलो चढ़ा देंगे, फिर इसके मोटे वायर हम जोड़ेंगे। वायर नंबर है अट्ठारह नंबर और पतले वायर का नंबर है सत्ताईस नंबर। इसके वज़न भी हैं, ये, ये मोटे वाले वायर का वज़न है 500 ग्राम, पतले वाले वायर का वज़न है 400 ग्राम। प्लीज़ वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक देखिएगा, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। अब इसके दूसरे फ़ील्ड का तीसरे में हम कनेक्शन करेंगे। पहले हम सिलो डाल लेंगे अच्छी तरह से, इसको हम ज्वाइंट करेंगे। बिल्कुल टाइट ज्वाइंट करना है, ढीला नहीं छोड़ना है, अच्छे से ज्वाइंट करना है। इसको कट कर देंगे और इसमें मोड़ के हम सिलो चढ़ा देंगे। अब मोटे वाले वायर के हम कनेक्शन करेंगे। ये हमने दूस-, पहले का दूसरे में कनेक्शन कर दिया है, अब दूसरे का हम तीसरे में करके आपको दिखाएंगे। दूसरे का तीसरे में हमने कर दिया है, सॉरी। अब तीसरे का हम चौथे में करेंगे और तीसरे का हम चौथे में करेंगे। उसके बाद से हम इसको बैठाएंगे, जो हमने ज्वाइंट किया है उसको सही तरीके से हम बैठाएंगे। बैठाने के बाद हम कॉटन टिप लगाएंगे। प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा और आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कीजिएगा ताकि हमारी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। प्लीज़ वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। इसको अच्छे से हम ज्वाइन करेंगे। ये तीसरे फ़ील्ड का हम चौथे में कनेक्शन करेंगे, अंदर अंदर और बाहर बाहर करेंगे।
बिल्कुल अच्छे तरीके से। अब इसके हम मोटे वाले वायर के हम कनेक्शन करेंगे। अच्छे से ज्वाइंट करेंगे हम, प्लायर से टाइट करेंगे। इसको कट कर देंगे। इसको मुड़ के हम सीलो लगाएँगे इस पर अच्छे से लगाएँगे। अब इसको कॉइल को, कॉइल के लूप को हम अच्छे से बैठाएँगे, राउंड बनाएँगे इसके। इसकी राउंडिंग हम अच्छे से करेंगे चारों तरफ से। अब इसकी अच्छे से हम राउंडिंग कर देंगे। अब इसके कनेक्शन वायर ज्वाइंट करेंगे। ये डेढ़ एम एम का वायर है, पतला वाला। इसको पतले वाले वायर में हम ज्वाइंट कर देंगे अच्छी तरह से। अच्छी तरह से हम ज्वाइंट करेंगे। इस पर हम सिलो चढ़ा देंगे। इस पर हम दूसरे कोर को हम ज्वाइन करेंगे। इसको कट कर देंगे। अब इसके मोटे वायर को हम ज्वाइन करेंगे। ढाई एम एम का वायर हम ज्वाइंट करेंगे अच्छी तरह से। पहले हम इसमें सीलो डालेंगे।
पहले हम इसमें सीलो डालेंगे, फिर एक को ज्वाइंट करेंगे, एक तरफ के वायर को अच्छी तरह से ज्वाइंट करेंगे। प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा और आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल पे को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कीजिएगा ताकि हमारी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। इसको कट कर देंगे, इस पर पेपर टेप लगा के सिलो चढ़ाएंगे, इस पर सिलो चढ़ा देंगे हम अच्छी तरह से। भाई एक साइड का हमने कंप्लीट कर लिया है, फिर अब दूसरी साइड में हम वायर को जोड़ेंगे। दूसरी साइड में हम जोड़ेंगे वायर को अच्छी तरह से। अच्छी तरह से ज्वाइंट करेंगे। इस पर भी हम पेपर टेप लगाएंगे। और इस पर सिलो चढ़ा देंगे हम, ये कंप्लीट हो जाएगा। अब इसके हम फिटिंग करेंगे, सेटिंग करेंगे। पतला वायर जो ऊपर की तरफ आता है और मोटा वाला वायर जो साइड में निकलता है, वैसे ही हम सेट कर देंगे। फिर इसको हम कॉटन टेप से बांधेंगे। देखिए ये हमने फिट कर लिया है इसको। अब इसके पतले वायर की हम सेटिंग करेंगे अच्छी तरीके से। प्लीज़ वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक देखिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। हम हैं अभिषेक कुमार शुक्ला। दोनों वायर को हम ऊपर की तरफ, ठीक ऊपर की तरफ निकालेंगे। अब कॉटन टेप को हम काट लेंगे, इसको बांधना हम शुरू करेंगे। अच्छी तरह से बांध के राउंड बनाएंगे हम इसके। बिल्कुल अच्छी तरीके से बांधेंगे चारों तरफ से।
इसमें कोई भी वायर ढीला नहीं टाइट करना है, फुल टाइट करना है प्लायर के द्वारा। इसको बाँध के हमने कंप्लीट कर दिया है, थोड़ा और रह गया है। इसको हम कंप्लीट करके थोड़ी हथौड़ी से ठोक देंगे चारों तरफ से field को बाहर की तरफ। अच्छी तरह से बाँध देंगे। एक लगभग कंप्लीट हो गया है। थोड़ा और रह गया है। लगभग हमने कंप्लीट कर लिया है। एक बार और हम हिलाएँगे, उसके बाद से हम बाँध देंगे इसको, फुल टाइट बांधेंगे, इसको कट कर देंगे अच्छी तरीके से। अब इसके हम राउंड बनाएँगे अच्छी तरीके से अंदर की तरफ दबा के। वायर को हम कट करके उसकी पीवीसी निकाल देंगे दोनों वायर के। प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा और आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। और field को हम ठोक लेंगे बाहर की तरफ से, अब ठोकेंगे हम इसको हथौड़ी के द्वारा। तो ये कंप्लीट हो जाएगा। अच्छे से ठोकेंगे चारों तरफ से, दोनों साइड में। इसकी उस साइड में हम ठोकेंगे। अच्छे से ठोकेंगे, कंप्लीट हो जाएगा। ठोकने के बाद से हम इसको वार्निश करके छोड़ देंगे, ये सूखने के लिए टाइट हो जाएगा सूख के। धन्यवाद।